पी पतनी का सच्चा प्यार एक आदमी ने एक बहुत ही खुबसूरत लड़की से शादी की शादी के बाद दोनों की जिंदगी बहुत प्यार से गुजर रही थी वह उसे बहुत चाहता था और उसकी खुबसूरती की हमेशा तारीफ किया करता था लेकिन कुछ महीनों के बाद लड़की चर्म रोग से ग्रसित हो गई और धीरे धीरे उसकी खुबसूरती जाने लगी खुद को इस तरह देख उसके मन में डर समाने लगा कि वह बदसूरत हो गई तो उसका पती उससे नफरत करने लगेगा और वह उसके नफरत बरदाश नहीं कर पाएगी इस बीच एक दिन पती को किसी काम से शहर से बाहर जाना पड़ा काम खत्म कर जब वह घर लोट रहा था उसका एक्सिडेंट हो गया एक्सिडेंट में उसने अपनी दोनों आखे खो दी लेकिन इसके बागजूद भी उन दोनों की जिंदगी साम्माने तरीके से आगे बढ़ती रही समय गुजरता रहा और अपने चर्म रोप के कारण लड़की ने अपनी खुबसूरती पूरी तरह गवा दी वह बचूरत हो गई लेकिन अंधे पती को इस बारे में कुछ भी पता नहीं था इसलिए उनके खुशहाल विवाहे जीवन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा वह उसे उसी तरह प्यार करता रहा एक दिन उस लड़की की मौत हो गई पती अब अकेला हो गया था वह बहुत दुखी था वह शहर को छोड़कर जाना चाहता था उसने अंतिन संसकार की सारी क्रियाविदी पूर्ण की और शहर छोड़कर जाने लगा तभी एक आदमी ने पीछे से उसे पुकारा और पास आकर कहा अब तुम बिना सहारे के अकेले कैसे चल पाऊगे? इतने साल तो तुम्हारी पत्नी तुम्हारी मदद किया करती थी पती ने जवाब दिया दोस्त मैं अंधा नहीं हूँ, मैं बस अंधा होने का नाटक कर रहा था क्योंकि यदि मेरी पत्नी को पता चल जाता कि मैं उसकी बचसूरती देख सकता हूँ तो या उसे उसके रोग से ज़्यादा दर्द देता इसलिए मैंने इतने साल अंधे होने का दिखावा किया वह बहुत अच्छी पत्नी थी मैं बस उसे खुश रखना चाहता था तो दोस्तों खुश रहने के लिए हमें भी एक दूसरे की कम्यों के प्रती आँख बन कर लेना चाहिए और उन कम्यों को नजर अंदाज कर देना चाहिए कहानी अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें